Hello everyone, I welcome you all to Spoken English Hub. This is Deepak Tiwari. और इस वीडियो में हम लोग राज्यपाल के बारे में जानने वाले हैं और राज्यपाल यानी कि Governor, और इनसे जारे हुए हर चीज़ को हम डिटेल में जानेंगे। अगर इस टॉपिक का आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। टेलीग्राम पे अगर आप टाइप करेंगे स्पोकन इंग्लिश हब तो आपको चैनल मिल जाएगा वहाँ पे, तो वहाँ से आप ले सकते हैं पीडीएफ। तो चलिए हम शुरू करते हैं डिटेल में। आप प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने भाग पाँच तक ख़त्म कर लिया है, इसमें है भाग छः। भाग छः की शुरुआत होती है आर्टिकल 152 से और 237 पे ख़त्म हो जाती है ये। देखिए आर्टिकल एक से चार तक भाग एक है, आर्टिकल पाँच से ग्यारह तक भाग दो है, जिसमें भाग एक में क्या है, भारत और उसका राज्य क्षेत्र, भाग दो में नागरिकता है, भाग तीन में क्या है, मूल अधिकार है, आर्टिकल बारह से लेकर थर्टी फाइव तक है, राइट। यह है भाग तीन और इसमें क्या है, मूल अधिकार, और थर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी वन तक है, इसमें क्या है, डीपीएसपी है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, और ये भाग चार में है। और भाग पाँच में जो है आर्टिकल फिफ्टी टू से शुरू होकर वन फिफ्टी वन तक है, जिसमें the union के बारे में बताया गया है। और फिर यहाँ पे भाग छः शुरू हो रहा है, जो कि अभी हम फिलहाल कर रहे हैं। तो यहाँ से भाग छः शुरू हो जाता है। तो भाग छः का आर्टिकल क्या है, वन फिफ्टी टू से लेकर टू थर्टी सेवन तक, ठीक है। तो देखते हैं हम इसी को। तो सबसे पहले राज्यपाल के बारे में है जो हम इसमें देखने वाले हैं, राज्यपाल के बारे में पूरा डिटेल देखेंगे। तो आर्टिकल 152 में बताया गया है राज्य के बारे में कि राज्य क्या होगी, किस तरीके से उसकी परिभाषा, इसके बारे में बताया गया है। और आर्टिकल 153 में बताया गया है राज्यपाल के पद के बारे में। तो क्वेश्चन बन सकता है कि राज्यपाल का पद कौन से आर्टिकल में बताया गया है, तो आर्टिकल 153 में। अगला है आर्टिकल 154, इसमें बताया गया है कि राज्यपाल जो होंगे कार्यपालिका का प्रधान होंगे। जैसे कि हमने राष्ट्रपति वाले में जाना था कि राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रधान होंगे, राइट। और वास्तविक प्रधान पूछेगा तो चीफ मिनिस्टर को माना जाएगा राज्य में, और केंद्र में प्रधानमंत्री को, पीएम को, प्रधानमंत्री को, प्राइम मिनिस्टर को। अगला है राज्यपाल की नियुक्ति किस तरह से की जाती है, तो राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है, इनका निर्वाचन नहीं होता है, ठीक है, इनका निर्वाचन नहीं होता है, इनका हायरिंग होता है, नियुक्ति होती है इनकी, ठीक है। और ये करते हैं राष्ट्रपति, लेकिन सलाह कौन देता है, सलाह प्रधानमंत्री देते हैं, तो प्रधानमंत्री की सलाह पे राष्ट्रपति ये काम करते हैं, और इसके बारे में आर्टिकल 155 में बताया गया है। अगला है आर्टिकल 156, इसमें बताया गया है कि राज्यपाल का कार्यकाल कितना होगा। तो राज्यपाल का कार्यकाल पाँच साल का होगा, लेकिन ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने कार्य पे, अपने पद पे बने रहते हैं, मतलब अपने कार्य को करते हैं।
राष्ट्रपति चाहें तो समय से पहले भी ख़त्म कर सकते हैं या दोबारा भी इलेक्ट कर सकते हैं, दोबारा भी कर सकते हैं, और वो चाहें तो एक दो चार महीने और छः महीने में भी उनको उनके पद से हटा सकते हैं। किस आधार पे हटाएंगे इसका कोई संविधान में बातें नहीं बताई गई है। संविधान इस मामले पे क्या है, बिल्कुल मौन है और संविधान में उसके बारे में कुछ बताया ही नहीं गई है कि किस आधार पर राष्ट्रपति राज्यपाल को हटाएंगे, इसके बारे में कोई प्रावधान नहीं है। अगला है आर्टिकल 157, इसमें योग्यता के बारे में बताया गया है कि राष्ट्रपति की योग्यता क्या क्या होनी चाहिए, जैसे 35 साल की उम्र हो, किसी और राज्य का निवासी हो, उस राज्य का निवासी ना हो, ठीक है। और 158 भी यही है कि शर्त के बारे में बोलता है कि उनकी योग्यता के लिए बोल सकते हैं 157, 158 दोनों में योग्यता ही है। पर 158 ने बताया कि पागल नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, ठीक है, लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा राज्यसभा तो केंद्र में होता है और राज्यों में क्या होता है, विधानसभा, विधान परिषद। तो इन सब में किसी एक का भी सदस्य नहीं होना चाहिए राज्यपाल, ठीक है। ये हमने पिछले वीडियो में सब तो कर ही लिया है कि सब क्या होते हैं, तो I think इससे कन्फ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। अगला है आर्टिकल 159, इसमें बताया गया है कि राज्यपाल का शपथ किस तरीके से होगा। तो राज्यपाल का जो शपथ है ना, वो जिस राज्य के लिए चुने जाते हैं, जैसे किसी एक व्यक्ति को चुना गया, मान लीजिए आनंदीबेन पटेल इस समय कहाँ की है, ये इस समय यूपी की है आनंदीबेन पटेल, तो यूपी के क्या है, राज्यपाल हैं। तो इनको भले ही राष्ट्रपति ने दिल्ली में इनको नियुक्त कर लिया, लेकिन इनको शपथ कौन दिलाएगा, जो यूपी का हाई कोर्ट है, जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है यूपी में, राइट, प्रयागराज हाई कोर्ट, तो उसे प्रयागराज करना पड़ेगा नाम, नाम बदल गया है तो। तो प्रयागराज जो हाई कोर्ट है उसके जो मुख्य न्यायाधीश होंगे, जिसको बोलते हैं chief justice of high court, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, वो शपथ दिलाते हैं संबंधित राज्य के, मतलब राष्ट्र मुख्य न्यायाधीश हाई कोर्ट के, ठीक है, जिस राज्य में उस वो राज्यपाल गए हैं ना, उस राज्य के हाई कोर्ट होगा और उस हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वही शपथ दिलाते हैं। ये बात आपको ध्यान रखना है अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे कन्फ्यूजन हो सकता है कि राष्ट्रपति दिलाते होंगे और ज़्यादातर बच्चे गलती करके आ जाते हैं। नेक्स्ट वन है कि त्याग पत्र, अपना इस्तीफा, तो चाहे तो प्रेसिडेंट को अपना इस्तीफा दे सकते हैं, राइट। इसका आर्टिकल है 158 का वन आर्टिकल में बताया गया इसके बारे में, हालांकि वो सब चीज़ें भी हम आगे देखेंगे, पर राज्यपाल अपना इस्तीफा किसे देते हैं, राष्ट्रपति को, ठीक है, उनको संबोधित करके अपना इस्तीफा दे सकते हैं राज्यपाल। नेक्स्ट है महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है इसमें, मतलब राज्यपाल के ऊपर किसी भी तरीके का महाभियोग नहीं चलाया जा सकता। यह एकमात्र ऐसा पद है जो कि संविधान में होना है और ये एक तरह से राजनीतिक पद ही है, बट इसके बाद भी इनके ऊपर किसी भी तरह का महाभियोग नहीं चलाया जा सकता, जो कि राज्यपाल का पद है।
नेक्स्ट वन है आर्टिकल 160। इसमें बताया गया है कि जब आपातकाल होगा ना, तो अब इमरजेंसी जब होगा तो उस समय सारी शक्तियाँ जो है राज्यपाल के पास आ जाती है। तो इसी के बारे में बताया गया कि आपातकाल के दौरान राज्यपाल के पास सारी शक्तियाँ आ जाएंगी, राइट। जैसे राज्यों में आपातकाल लगता है ना, तो उस समय आर्टिकल 356 का यूज करके लगता है। पर अगर देश में भी आपातकाल लग गया तब तो खैर सारी शक्तियाँ केंद्र के पास आ जाती है, लेकिन अगर राज्यों में आपातकाल लग गया आर्टिकल 356 का यूज़ करके, तो उस समय जो राज्य की सारी जो पावर होती है वो राज्यपाल के पास चली आती है। इसी में बताया गया है आर्टिकल 160 में। नेक्स्ट है अपना क्षमादान की शक्ति। राज्यपाल को कुछ मामलों पर क्षमादान करने की शक्ति है, और जो राज्य का गृह मंत्रालय होता है, होम मिनिस्ट्री, उसी के सलाह पे वो क्षमादान कर सकते हैं। जैसे राज्य के में कोई कानून है, उस कानून को अगर उसके ऊपर किसी को सज़ा की माफ़ करनी है तो उसे माफ़ कर सकते हैं, चाहे कोई भी व्यक्ति हो। अगर उसका केस चल रहा हो फिर भी उसकी सज़ा को माफ़ करना चाहे तब भी कर सकते हैं, ठीक है। और सज़ा सुनाने के बाद भी माफ़ कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उसी राज्य के कोर्ट होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, ठीक है, या हाई कोर्ट हो, सिर्फ उसी राज्य का होना चाहिए। किसी और राज्य के कोर्ट के फैसले को वो नहीं कर सकते, ठीक है, माफ़ नहीं कर सकते राज्यपाल, लेकिन इनको कर सकते हैं। किसी की फांसी की सज़ा को माफ़ नहीं कर सकते, ध्यान रखना। और जो सैन्य न्यायालय होता है ना, इसकी सज़ा को भी माफ़ नहीं कर सकते। कौन? राज्यपाल। लेकिन राष्ट्रपति सारे कर सकते हैं, किसी का भी हो, कहीं का भी हो, राष्ट्रपति कोई सा भी माफ़ कर सकते हैं। और राष्ट्रपति का आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 72 है। आर्टिकल 72 में राष्ट्रपति को यह शक्ति प्राप्त है, ठीक है। अगला बता रहा है कि राज्यपाल की शक्तियाँ कौन कौन सी हैं। तो आर्टिकल एक सौ बासठ में बताया गया है कि राज्यपाल की कौन कौन सी शक्तियाँ हैं। विधायी शक्ति यानी कि लेजिस्लेटिव पावर, कार्यकारी शक्ति यानी कि एग्जीक्यूटिव पावर, वित्तीय शक्ति यानी कि फाइनेंशियल पावर्स। तो ये सब शक्तियाँ हैं राज्यपाल के पास। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा सा हम कुछ चीज़ें आगे देख लेंगे। पहले कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे बताया तो फिर हम आगे चल के उसे देख लेंगे। ये तीनों पॉइंट हम देखेंगे डिटेल में थोड़ा सा आगे। चौथा जो पॉइंट है इसको भी हम समझ लेते हैं थोड़ा सा, कि राज्य के जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं ना, राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय होते हैं, उस सब के कुलपति जो है राज्यपाल ही होते हैं, राइट। चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, उनको वही कुलपति होते हैं राज्य के सारे यूनिवर्सिटीज़ के। और केंद्र के जो यूनिवर्सिटीज़ होती है केंद्र सरकार के, उसके राष्ट्रपति होते हैं। मतलब इसने भाग पाँच अच्छे से कर लिया ना, वो भाग छः तो अपने आप ही समझ जाएगा। पूरे संविधान का जो सबसे इम्पोर्टेंट भाग है वो है भाग पाँच, जो कि हमने पूरा कर लिया है, भाग छः कर रहे हैं हम। अगला है कि अगर किसी राज्य में ना राष्ट्रपति शासन लग गया ठीक है, तो पावर राष्ट्र राज्यपाल के पास आ जाती है। लेकिन राज्य में राष्ट्रपति जो शासन लगाना है, इसके लिए राष्ट्रपति से सिफारिश कौन करता है? राज्यपाल ही तो करते हैं कि आर्टिकल तीन सौ छप्पन का प्रयोग करके राज्य में क्या कीजिए, राष्ट्रपति शासन लगा दीजिए। ये लग जाएगा। एक बार जब लगता है ना तो छः माह के लिए लगता है। कितना लगता है? छः माह के लिए। और ऐसे करके ना ज़्यादा से ज़्यादा ये छः बार लग सकता है। मान लीजिए कि एक राज्य है, आ, कौन सा राज्य मान लीजिए, हरियाणा मान लीजिए एक राज्य है, राइट। हरियाणा में राष्ट्रपति शासन लग गया मान लीजिए। जब यहाँ पे शासन राष्ट्रपति शासन लगेगा तो छः महीने के लिए लगता है। कितना? छः महीने के लिए। और ऐसे ऐसे करके ना इसको छः बार तक बढ़ाया जा सकता है, छः बार तक। और तब कितना हो जाएगा? तीन साल हो जाएगा। लेकिन सातवां बार नहीं बढ़ाया जा सकता, तब तक चुनाव कराना ही पड़ेगा। संविधान में यही बोला गया है कि एक राज्य में एक बार में जब राष्ट्रपति शासन लगेगा आर्टिकल तीन सौ छप्पन का प्रयोग करके तो छः महीने के लिए ही लगेगा। लेकिन ऐसे करके छः बार तक बढ़ाया जा सकता है। लेकिन तीन साल जब हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, तब तक, तब उसके बाद हालात को कैसे भी कंट्रोल करके चुनाव कराना ही है, वहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। अगला है राष्ट्रपति ये कुछ विवेकाधिकार शक्ति हैं। इसके बारे में हम डिटेल में अभी आगे देखेंगे, बट थोड़ा बहुत कुछ चीज़ें हम यहाँ देख लेते हैं। विवेकाधिकार शक्ति से मतलब है कि कोई भी विधेयक बनता है ना राज्य में, कोई भी कानून अगर बनता है तो उस पर हस्ताक्षर कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। अगर उनको लगता है कि ये सही नहीं है तो एक मनी बिल, ये जो धन विधेयक होता है उसको छोड़ के कोई सा भी जो बिल है उसको लौटा सकते हैं। वो बीटो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? बीटो। साथ ही साथ ये चौथा पावर बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो किसी भी विधेयक को ना राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख सकते हैं कि इसे मैं राष्ट्रपति से दिखाऊंगा, राष्ट्रपति अगर बोलेंगे सही है तभी मैं इसे पास करूंगा, इस पर साइन करूंगा। तो ये जो पावर है बहुत स्पेशल पावर है। और ये कई बार सवाल आता है कि कौन सी शक्ति ऐसी है जो राज्यपाल के पास राष्ट्रपति से भी ज़्यादा है, तो वो है विवेकाधिकार शक्ति। ये बात आप ध्यान रखना। अगला है विशेषाधिकार शक्ति, राइट, स्पेशल प्रोविज़न। यानी कि जब तक राज्यपाल अपने पद पे है ना, इनके ऊपर किसी भी तरह का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, ठीक है, नहीं चला सकते हम जब तक ये अपने पद पे हैं, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखना है। आगे है राज्यपाल की त्रिशंकु शक्ति, ये क्या होती है इसको भी समझते हैं थोड़ा सा। अगर किसी पार्टी को मत मिला है लेकिन बहुमत पूरी तरीके से नहीं मिला है या फिर थोड़ा बहुत कम है, फिर भी वो चाहे तो किसी व्यक्ति को ना सीएम का शपथ दिला सकते हैं, लेकिन उसको तीस दिन का समय लगभग दिया जाता है और उसे बहुमत साबित करने के लिए। हालांकि कई राज्यपाल ने इस का जो कानून है इसको तोड़ा भी है, इसका मिसयूज़ भी किया है त्रिशंकु शक्ति का, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। इस तरह से हुआ, अभी हम आगे देख लेंगे इसको कैसे हुआ है। लेकिन किसी भी व्यक्ति को या किसी भी पार्टी के मुखिया को चाहे तो शपथ दिला सकते हैं सीएम के रूप में और तीस दिन का समय दे सकते हैं जो बहुमत बहुमत साबित करे, ठीक है।
और राष्ट्रपति के पास राज्यपाल से ज़्यादा विवेकाधिकार सकते तो हमने देख लिया था, वीटो और राष्ट्रपति के सुरक्षित रखने का दो पावर, ठीक है। अगला है आर्टिकल 162 जिसमें राष्ट्रपति जैसे कि केंद्र में शक्ति का विस्तार करते हैं, उस तरह से राज्यों में शक्ति का विस्तार राज्यपाल करेंगे। और उनके लिए क्या होगा कि मंत्रिपरिषद होगी, एक आर्टिकल 163 में बताया गया है, और इसके प्रधान कौन होगा, सीएम होंगे, चीफ मिनिस्टर। और इनके सलाह पे ही अन्य मंत्री भी होंगे, आर्टिकल एक सौ चौंसठ में बताया गया है। और आर्टिकल एक सौ चौंसठ के वन में बताया गया है मुख्यमंत्री का शपथ दिलाएंगे वो, और उनके कहने पे ही बाकी अन्य मंत्री को शपथ दिलाएंगे, ठीक है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे आर्टिकल एक सौ पैंसठ, इसमें बताया गया है कि जैसे केंद्र सरकार पे एक होता है ना, वहाँ पे भी एजी होते हैं, जिसको बोलते हैं अटॉर्नी जनरल, यहाँ पे एजी है, ठीक है। तो ये जो है महाधिवक्ता होते हैं राज्यों में, तो ये जो महाधिवक्ता होते हैं ना, जैसे केंद्र में क्या होते हैं महान्यायवादी, तो महान्यायवादी केंद्र सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं, ठीक है। उसी तरह से राज्य की सरकार जो होती है ना, उसके कानूनी सलाहकार ये महाधिवक्ता होते हैं। इनका आर्टिकल 165 है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखना आप लोग। नेक्स्ट वर्ड है अपना 166 आर्टिकल। इसमें बताया गया है कि राज्य सरकार के कार्य का संचालन करना ये जिम्मेवारी होगी राज्यपाल की कि उनके कार्यों का संचालन करें वो, राइट। और राज्यपाल की शक्ति तो बहुत सारी है, लेकिन आपको ये जो दिख रहा है ना, मंत्रिपरिषद होगी और ये अन्य मंत्री जो होंगे, यही सारी शक्ति उठा के राज्यपाल से चीफ मिनिस्टर को दे देता है। मतलब राज्यपाल तो सिर्फ संवैधानिक प्रमुख है, वास्तविक प्रमुख कौन है, मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है। अगला है आर्टिकल 167, जिसमें बताया गया कि मुख्यमंत्री का कर्तव्य क्या क्या है। कि मुख्यमंत्री के कर्तव्य यहाँ पे ये है कि राज्यपाल के सरकार के जो काम है ना, उसको समय समय पे उसकी जानकारी देते रहे सरकार को, इसके बारे में बताया गया है आर्टिकल 167 में। और साथ ही साथ जो प्रथम महिला राज्यपाल थी वो सरोजिनी नायडू थी, वो उत्तर प्रदेश में बनी हुई थी पहली महिला राज्यपाल। भारत में किसी भी राज्य में अगर कोई महिला राज्यपाल सबसे पहले बनी तो यूपी में बनी थी सरोजिनी नायडू। और पहली चीफ मिनिस्टर भी यूपी में ही बनी थी, उनका नाम था सुचेता कृपलानी। अब कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इन सबको लेकर, उसको हम एक बार देख लेते हैं। अभी तक के जो ज़्यादातर मैंने पॉइंट बताए वो वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में उससे ज़्यादातर चीज़ें हो सकती हैं, पर यहाँ पे जो कुछ एक पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये आपकी आंसर राइटिंग में या फिर इसको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग में काफ़ी हेल्प करेगी। तो अभी के जो पॉइंट्स बता रहा हूँ इसे आप ध्यान से समझना और सुनना। राज्यपाल की भूमिका यानी कि रोल ऑफ Governor, इनके क्या रोल है हमारे देश के संविधान में, इसके बारे में बताया गया है।
सबसे पहले बताया गया है कि भारतीय संविधान निर्माता केंद्र के समान राज्यों में संसदीय शासन प्रणाली अपनाना चाहते थे, साथ में राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए राज्यों पर केंद्र का नियंत्रण भी रखना चाहते थे। ये दोनों काम को करने के लिए उन्होंने राज्यपाल के पद को अपनाया। जो राज्यपाल होते हैं ये राज्यों में ना केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में काम करते हैं, इसीलिए इन्होंने राज्यपाल के पद को अपनाया ताकि केंद्र का नियंत्रण जो है राज्यों पे बना रहे। अगला पॉइंट भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत अच्छा पॉइंट है। देखिए अगला है जो पॉइंट उन्होंने ये है कि इन्होंने एक और इसमें प्रावधान किया, इसलिए संविधान निर्माताओं ने राज्यपाल की दोहरी भूमिका को अपनाया, इसलिए राज्य में स्वतंत्र संसदीय प्रणाली को केंद्र की भांति अपनाने पर बल दिया गया। ठीक है, इसलिए भी राज्यपाल का पद लिया गया। अगला है, वहीं दूसरी ओर राज्य की एकता अखंडता के लिए राज्यों पर केंद्र का नियंत्रण सुनिश्चित किया गया। इससे क्या हुआ कि राज्यों में केंद्र का नियंत्रण हो गया। कोई भी राज्य अगर संविधान के खिलाफ गया तो राज्यपाल क्या करेंगे, राष्ट्रपति शासन के लिए राष्ट्रपति से विनती कर देंगे, और ज़्यादातर ऐसे हो ही जाता है, लग ही जाता है अगर ऐसा कुछ होता है तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन का यूज़ करके। और कोई भी कानून अगर ऐसा बनने लगता है सही नहीं है तो उस पर वीटो लगा सकते हैं राज्यपाल, या फिर उसे राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख लेंगे, राष्ट्रपति उस पर देखेंगे। तो इस तरह से केंद्र की जो कंट्रोल है वो राज्यों पर अच्छी तरीके से बनी रहेगी, इसी के लिए राज, राज्यपाल का पद बनाया गया, यहाँ पे ये बताया गया है। नेक्स्ट है, उपरोक्त कारणों से राज्यपाल की दोहरी भूमिका का भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में प्रावधान संविधान निर्माताओं द्वारा किया गया। राइट, ये दोनों आप समझ रहे हैं। एक तो संवैधानिक प्रमुख होंगे और कार्यों का संचालन करेंगे, और साथ साथ केंद्र सरकार का जो प्रतिनिधि है उसके रूप में भी काम करेंगे, दोनों तरीके से करेंगे वो। अगला है, राज्यपाल एक राज्यपाल एक ओर जहाँ राज्य का औपचारिक अध्यक्ष होता है, वही दूसरी ओर केंद्र का भी प्रतिनिधि होता है, यही बात है। नेक्स्ट है, संविधान निर्माताओं ने राज्यपाल के पद से यह अपेक्षा की है कि वह समान परिस्थितियों में राज्य की औपचारिक अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा और मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार करेगा। ठीक है, लेकिन और सिचुएशन अगर आ सकती है कुछ और कंडीशंस, लेकिन राज्यपाल अपनी विवेकाधिकार शक्ति का प्रयोग करके विशेष परिस्थितियों में करेगा। जैसे राज्यपाल अपनी विवेकाधिकार शक्ति का प्रयोग संविधान के उपबंधों के अनुरूप प्राप्त की एकता अखंडता के लिए करेगा, परंतु व्यवहारिक राजनीति में राज्यपाल ने अपनी विवेकाधिकार शक्ति का दुरुपयोग भी किया है। ये बात भी हमें मानना पड़ेगा, ये भी बात एडमिट करनी पड़ेगी।
अब एक सवाल उठता है यहाँ पे कि राज्यपाल को राष्ट्रपति ही नियुक्त क्यों करते हैं? राज्यपाल को राष्ट्रपति ही नियुक्त क्यों करते हैं? राज्यपाल का निर्वाचन क्यों नहीं होता, इनका चुनाव क्यों नहीं होता, इलेक्शन क्यों नहीं होता है? तो इसके बारे में कुछ बातें बताई गई है जिस पे ध्यान देने योग्य है। क्या है बातें, देखिए। बताया गया कि राज्यपाल का प्रत्यक्ष निर्वाचन साधारण निर्वाचन के समक्ष नेतृत्व की कठिन समस्या उत्पन्न कर देगा। मतलब कि मुख्यमंत्री भी चुन के आते वो भी एक सरकार होती है, और राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल को अगर नहीं चुना जाता तो चुन के आते भी राज्य के लोगों से, तो ये भी होते, तो फिर दोनों में शक्ति को लेके बहुत ज़्यादा जो है आनाकानी हो सकता था। अगला पॉइंट है यहाँ पे कि राज्यों हेतु स्वीकृत संसदीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत निर्वाचित राज्यपाल की व्यवस्था पूर्णतः असंगत सिद्ध होती, क्योंकि निर्वाचित प्रधान होने पर राज्यपाल और मंत्रिमंडल में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी, क्योंकि मंत्रिमंडल भी जनता द्वारा निर्वाचित और उसका प्रतिनिधि होता है, इसीलिए समस्या हो सकती थी, इसलिए राज्यपाल का चुनाव नहीं होता है। और क्या राजन कारण है इसकी वजह से नहीं होता है कि देश के विभाजन और उसके कारण से उत्पन्न विभिन्न सामाजिक और आर्थिक समस्याओं को देखते हुए संविधान निर्माताओं ने देश की स्वतंत्रता अखंडता की रक्षा हेतु राज्य की अपेक्षा संघ को शक्तिशाली बनाने पर विचार किया, और ये हालांकि सही भी है बिल्कुल। साथ ही साथ यहाँ पे बताया कि किसी भी तरीके से राज्यपाल को डायरेक्ट जनता के द्वारा चुनना बिल्कुल सही नहीं था, राइट, इससे समस्या हो सकती थी। और संविधान निर्माता ये चाहते थे कि राज्यपाल जो है संघ के प्रतिनिधि अथवा एजेंट के रूप में कार्य करेंगे और सारी परिस्थितियों पर ध्यान रखते हुए वो केंद्र सरकार को बताते रहेंगे कि राज्यपाल, ठीक है, राष्ट्रपति की नियुक्ति की व्यवस्था की गई है, जो कि बिल्कुल सही है। जिससे क्या होता है ना कि राज्यों में अगर कोई भी भारत के संविधान के खिलाफ या फिर एंटी देश से अलग होने की कोई कोशिश या किसी भी तरह की कोई अगर गतिविधि करना चाहता है तो उस पर राज्यपाल की पैनी नज़र होती है और केंद्र सरकार की हमेशा जिम्मेवारी होती है। और केंद्र सरकार में जो भी होता है, जो भी सरकारें होती है, कोशिश करती है कि वो राज्य में कोई भी इस तरह की समस्या उत्पन्न न हो। तो यही सब देखते हुए राज्यपाल का चुनाव नहीं किया जाता है, केंद्र सरकार के प्रतिनिधि और यानी कि एजेंट के रूप में ही काम करते हैं राज्यपाल। यही संविधान बनाने वालों का भी विचार था। अब हमने शुरुआत में देखा था एग्जीक्यूटिव पावर, कार्यकारी शक्तियाँ जो कि राष्ट्रपति के पास में है, राइट। तो इसके बारे में कुछ चीज़ें हम यहाँ पे देखते हैं। देखिए, संविधान के आर्टिकल एक सौ चौवन के अनुसार राष्ट्र और राज्य की कार्यपालिका शक्तियाँ राज्यपाल में निहित की गई हैं। यानी कि जो राज्य होती है ना, उस राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें होगी? राज्यपाल में होगी। आर्टिकल 154 में बताया गया है। साथ ही साथ यह बताया गया है जिनका प्रयोग वह स्वयं या तो प्रत्यक्ष रूप से करता है या अपने अधीन कर्मचारियों द्वारा कराता है। राज्यपाल को निम्नलिखित कार्यकारी शक्तियाँ प्राप्त है। अपने द्वारा अधीन कर्मचारियों का मतलब क्या है कि मंत्रिमंडल इनके द्वारा, तो काम तो ये खुद नहीं करते हैं, मंत्रिमंडल के द्वारा ही करते हैं। तो एक यहाँ बात बताया गया है कि राज्य की समस्त शासन राज्यपाल के नाम पर चलाया जाता है। वह उन सब विषयों पर शासन चलाता है जिनके संबंध में राज्यपाल के विधानमंडल को कानून बनाने का अधिकार है। देखिए, राज्यों में विधान परिषद और विधानसभा दो चीज़ें हो सकती हैं। तो विधानसभा तो हर राज्य में है, लेकिन विधान परिषद सब राज्यों में नहीं है। ये भारत के मात्र छः राज्यों में ही है। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। एक यहाँ महाराष्ट्र में है और दूसरा यहाँ कर्नाटक में है, एक यहाँ यूपी में है, दूसरा यहाँ बिहार में है, और एक यहाँ पे आंध्र प्रदेश और दूसरा तेलंगाना में। तो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, मैं यहाँ पे कलर चेंज कर देता हूँ इससे दिख जाए। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, साथ ही साथ महाराष्ट्र और कर्नाटका, यूपी और बिहार, इन छः जगह पे ना विधान परिषद भी है। तो इन दोनों को मिला के विधानसभा, विधान परिषद, तब इसको बोलते हैं विधानमंडल। लेकिन एक और चीज़ इसमें जुड़ा होता है, होता है राज्यपाल। राज्यपाल तीनों को मिला लेंगे ना, विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल, तब जाके बनता है विधानमंडल। तब क्या बनता है? विधानमंडल बनता है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर विधान परिषद नहीं भी है ना, तो विधानसभा रहेगा ये, और विधानसभा के सिवाय यहाँ पे राज्यपाल होंगे। इनको मिला के क्या होता है, ये बन जाता है विधानमंडल। तो विधानमंडल के लिए क्या होगा, विधानसभा, विधान परिषद ऑप्शनल है, सब जगह पे नहीं है, और साथ ही साथ यहाँ पे राज्यपाल होंगे, ठीक है, राज्यपाल होंगे, तो इनको मिला लिया जाएगा, फिर इस तरह से ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बनता है। तो इन सब पे कानून बनाने का जो अधिकार है, जो भी चीज़ें होती है, सब कैसे होती है, सब राज्यपाल के नाम पे ही होती है, ठीक है। अगला पॉइंट जो है इसमें ये है कि राज्यपाल क्या करते हैं, मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं तथा उनके परामर्श से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। मंत्री तथा महाधिवक्ता राज्यपाल के प्रसार पर्याप्त पद पर ग्रहण करते हैं। वह राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और उनके सदस्यों को नियुक्त करता है, पर हटाने के लिए इनकी शक्ति नहीं है, किंतु हटाना हो तो लोक सेवा आयोग के सदस्यों को नहीं हटाया जा सकता। आयोग के सदस्य उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन पर कुछ और कुछ अनिवार्यताओं के होने के बाद ही राष्ट्रपति के द्वारा हटाए जा सकते हैं, राइट। इसके बारे में आर्टिकल 217 में बताया गया है।
अगला है यहाँ पे कि मंत्री अपने पद पर राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत रहते हैं। राज्यपाल किसी मंत्री को मुख्यमंत्री के परामर्श से हटा सकता है, ये भी उनकी एक तरह की लेजिस्लेटिव पावर है। अगला है कि वह शासन कार्य को सुविधापूर्वक चलाने के लिए तथा उस कार्य को मंत्रियों में बांटने के लिए नियम बनाता है। हालाँकि ये काम वो मुख्यमंत्री के सलाह पे ही करते हैं। अगला है, वह राज्य के महाधिवक्ता, जैसे केंद्र में होते हैं ना महान्यायवादी, राज्यों में महाधिवक्ता होते हैं, आर्टिकल 165 में इनके बारे में बताया गया है। और राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा उन सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, राज्यपाल ही करते हैं। अगला है, राज्य के अन्य अधिकारियों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा ही की जाती है, अलग अलग जो अधिकारी होते हैं, कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष और अलग अलग। अगला है, राज्यपाल मंत्री के किसी निर्णय को मंत्री परिषद के पास विचार करने के लिए वापस भेज सकता है, हालाँकि दोबारा आने पे मानना पड़ता है, या फिर वीटो लगा सकते हैं, राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित कर सकते हैं, सब तो ऑप्शन होता ही है। साथ ही साथ वह प्रशासन के बारे में मुख्यमंत्री से कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये सब वो मांग सकते हैं, सबकी शक्ति उनके पास होती है। अगला है कि राज्यपाल राज्य की विधानसभा में अंगल भारतीय समुदाय, इसका मतलब है कि कोई ऐसे लोग एंग्लो इंडियन जिनको बोलते हैं, जिनके माता पिता में से कोई एक जो है यूरोप का हो, पिता जिन मतलब मुख्य रूप से पिता ही थे जो कि यूरोप के होते थे, जब अंग्रेज गए थे तो छोड़ दिए थे, तो उनके लिए था प्रावधान। हालाँकि अब तो केंद्र सरकार में अपने लोकसभा में दो हुआ करते थे राष्ट्रपति के द्वारा, इसको ख़त्म कर दिया गया 2020 में। तो यहाँ पे है कि राज्यपाल की विधानसभा में दो अंगल समुदाय, अंगल इंडियन है ना, एंग्लो इंडियन को बोलते हैं, अंगल भारतीय समुदाय, एंग्लो इंडियन, इसको नियुक्त कर सकते हैं, जिसके बारे में आर्टिकल 333 में बताया गया था। अगला है कि असम जो है, असम के राज्यपाल को यह अधिकार दिया गया है कि वो अनुसूचित कबीले का विशेष ध्यान रखें, शेड्यूल ट्राइब्स का जो इलाका होता है। अगला है, राज्यपाल को राज्यपाल के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करने की शक्ति नहीं है, किंतु इस विषय पर राष्ट्रपति उनसे परामर्श करता है, जो कि आर्टिकल 217 के एक में है। अगला है कि राज्यपाल जब यह अनुभव करे कि राज्य में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो चुकी है कि राज्य का प्रशासन लोकतांत्रिक परंपराओं के अनुसार नहीं चलाया जा सकता है, तथा राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट भेजता है और राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक संकट की घोषणा कर देता है। उससे क्या होता है कि राष्ट्रपति के आदेश के अनुसार राज्य का शासन चलाता है, जो कि आर्टिकल तीन सौ छप्पन के थ्रू राज्य राजकीय आपातकाल बोलते हैं। ये सबसे पहले लगा था भारत में पंजाब में, ठीक है, जिसको पेप्सू बोलते थे, Patiala and east Punjab union. और सबसे ज़्यादा बार ये लगा हुआ है यूपी में। सबसे ज़्यादा बार कहाँ लगा है ये? यूपी में लगा है, उत्तर प्रदेश में।
अगला है कि राज्यपाल के विश्वविद्यालयों का कुल कुलाधिपति होना कुलाधिपति होना, राइट, और उपकुलपतियों को भी नियुक्त करता है ये। किंतु राज्यपाल को बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह से उत्पन्न परिस्थितियों का सामना करने वाली ऐसी कोई बाह्य शक्ति प्राप्त नहीं है, जैसे राष्ट्रपति को प्राप्त है आर्टिकल तीन सौ बावन के थ्रू, जब देश में आपातकाल लग जाता है तो उस समय। साथ ही साथ जो केंद्र का दायित्व होता है कि राज्य को बाहरी जो है ताकतों से या फिर किसी और देश से रक्षा करना, उसकी सुरक्षा करना, ये केंद्र सरकार की जिम्मेवारी दी गई है, किसी राज्य सरकार की नहीं होती है। अब जो कुछ पावर है जिसको बोलते हैं फाइनेंशियल पावर, वित्तीय शक्ति, इसमें क्या है देखिए राज्यपाल की, राज्यपाल की सिफारिश के बिना ना कोई भी धन विधेयक विधानसभा में पेश नहीं किया जा सकता, अर्थात विधानसभा से धन की मांग राज्यपाल की सिफारिश पर ही होती है। हालाँकि अगर मंत्रिमंडल बोलता है तो राज राज्यपाल इसे मना नहीं कर सकते, ठीक है, ये दो इनको मानना ही पड़ता है। अगला है वार्षिक बजट राज्यपाल वित्त मंत्री द्वारा विधानसभा में पेश करवाता है। हालाँकि वित्त मंत्री ही करते हैं, लेकिन मेन संविधान के रूप से क्या होता है कि राज्यपाल करवाते हैं, ऐसा बोला जाता है। साथ ही साथ कोई भी बजट अनुदान मांग बिना राज्यपाल की अनुमति से प्रस्तुत नहीं हो सकता। जब तक राज्यपाल इसमें सब प्रस्तुति न दे, मतलब सहमति न दे, उसे पेश नहीं किया जाता है। अगला है राज्य की आकस्मिक निधि पर राज्यपाल का ही नियंत्रण हो, होता है। यदि संकट के समय आवश्यकता पड़े तो राज्यपाल इससे आवश्यकता अनुसार व्यय कर लेता है और उसके पश्चात राज्य विधानमंडल से उसकी स्वीकृति ले लेता है। देखिए होता क्या है, एक संचित निधि होती है, एक आकस्मिक निधि होती है। तो संचित निधि से पैसा निकालने के लिए पहले एक धन विधेयक आता है राज्य के विधानसभा विधानसभा में और वहाँ से पास होता है, फिर निकाला जाता है। लेकिन अचानक से मानिए कि कोई सेशन नहीं चल रहा है और उस समय राज्य में कोई संकट आ गया, मानिए कि भूकंप आ गया या फिर कोई तबाही आ गई, साइक्लोन आ गया, कुछ भी ऐसा हो गया, तो उस समय पैसे की ज़रूरत पड़ती है ना, तो उस समय आकस्मिक निधि में कुछ पैसे पड़े होते हैं और राज्यपाल के साइन करके उससे पैसे निकाला जा सकता है उनके दस्तखत के थ्रू। और इसमें पैसा अगर कम भी है तो संचित निधि से पैसा पहले इसमें आएगा आकस्मिक निधि में और फिर इसमें से पैसा खर्चा होगा। इसमें पैसा हालाँकि ज़्यादा रखा नहीं जाता है, पाँच सौ हज़ार करोड़ के आसपास रखा जाता है, पर ज़्यादा की ज़रूरत होती है तो अलग से फिर निकाला जाता है, उसको बोलते हैं आकस्मिक निधि, ठीक है। तो इस निधि से पैसा निकालने की जो शक्ति होती है राज्यपाल की ही होती है। आगे देखते हैं। अगला है कि जो पंचायत होती है या फिर नगर पालिकाएँ होती हैं, इनकी वित्तीय स्थिति हर पाँच साल बाद समीक्षा के लिए वह वित्त आयोग का गठन करते हैं। ये केंद्र का वित्त आयोग नहीं है, ध्यान रखना आप, ये राज्यों के वित्त आयोग की बात हो रही है, जो कि पंचायत को और नगर पालिकाओं को पैसा मुहैया करते, मुहैया कराती है, मतलब प्रोवाइड कराती है मनी, ठीक है, पैसे। तो इसके बारे में भी इसमें बताया गया है। अगला है राज्यपाल की न्यायिक शक्तियाँ। न्यायिक शक्तियाँ कौन कौन सी हैं, जुडिशियल पावर, इसको देखते हैं। पहला है कि जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल ही करते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं। साथ ही साथ राज्यपाल यदि समझे कि किसी न्यायालय के पास काम अधिक है तो वह आवश्यकता अनुसार अधिक न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, ठीक है। ये मेन जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बात हो रही है। अगला है राज्यपाल उस अपराधी के दंड को क्षमा कर सकता है जो आर्टिकल 161 के थ्रू है, जिसे राज्यपाल क्षमादान कर देते हैं, और राष्ट्रपति जो है आर्टिकल 73 के थ्रू करते हैं। तो इन दोनों के थ्रू इनको होता है शक्ति प्राप्त। तो राज्यपाल के पास क्या क्या लिमिटेशंस होती है तो हमने देख ही लिया था, आप चाहें तो वीडियो पॉज करके इसे यहाँ का देख सकते हैं। अगला है कुछ राज राष्ट्रपति के लिए ना, सॉरी राज्यपाल के लिए ना कुछ आयोग बने थे। एक था प्रशासनिक सुधार आयोग, उन्नीस सौ छियासठ में बना था। इस आयोग ने भी बताया था कि राज्यपाल को किस किस तरीके से अपने पद पर रखा जाना चाहिए, उनको अपनी विवेकी शक्ति का प्रयोग किस तरीके से करना है, और मुख्यमंत्री के, और बता कि जिस राज्य में किसी राज्यपाल को चुनना है ना, उसके लिए चीफ मिनिस्टर से परामर्श किया जाए फिर उसको चुना जाए, इसके बारे में इसने, इस आयोग ने कहा था, ठीक है। और ये भी कहा था कि यदि राज्यपाल को यह समाधान हो जाए कि मंत्रिमंडल काम सही से नहीं कर रहा है, विधानसभा में बहुमत सिद्ध नहीं कर रहा है, तो मुख्यमंत्री आनाकानी करता है, तो उसे स्वयं विधानसभा का सत्र बुलाकर स्पष्ट करना चाहिए कि भाई देखो ऐसे ऐसे बात हुआ है, आप लोग जिसको चुनोगे उसे चुन लो। ये बताया था ये कमीशन ने। मैंने कमीशन ध्यान रखना आप। एक और बना था भगवान सहाय समिति 1970 में, और, और उस समय ये जम्मू कश्मीर के जो थे मुख्यमंत्री थे भगवान सहाय, अब मैं वहाँ का मुख्यमंत्री नहीं, राज्यपाल थे, उनकी अध्यक्षता में बनी थी। और इन्होंने भी यही बोला कि ऐसा व्यक्ति जो विधानसभा का सदस्य नहीं है या जिसे विधानसभा के लिए मनोनीत किया गया हो, मुख्यमंत्री के रूप में कार्य करना चाहिए, न कि राष्ट्रपति की अधिकर्ता के रूप में। मतलब अगर कोई व्यक्ति किसी कहीं चुनाव लड़ा है या कुछ ऐसा कुछ हुआ है तो उसे राज्यपाल बनना ही नहीं चाहिए, ऐसा बात उन्होंने बोला था, राइट। और इसके बारे में उन्होंने और भी प्रावधान बताया था, आप चाहे तो इसे पॉज करके पढ़ सकते हो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन ये है कि इस भगवान सहाय समिति किसके लिए बनी थी, तो राज्यपाल के आ, जो पद है उसको कैसे सही से बनाया जाए, इसके बारे में वो बनने थे, राइट। और यहाँ पे भी और थोड़ा सा प्रावधान है इसको लेकर। एक और समिति बनी फिर इसके बाद, जिनका नाम था राजमन्नार समिति, ये 1969 में बनी थी, राइट। और इन्होंने भी कुछ अपनी परामर्श दिए, 1969 में कमेटी बनी थी। और इस कमेटी ने क्या क्या बताया था आप इसे पॉज करके चाहें तो पढ़ सकते हैं।
ये सब बातें इसने बताई थी इस कमेटी ने। फिर एक कमेटी है सरकारिया आयोग, इस कमेटी ने भी बताया कि राज्यपाल पे नियुक्त के पद पे जो नियुक्त किया जाएगा ना इस बंदे को, साल ध्यान रखना 1983, वो जीवन के किसी न किसी क्षेत्र में काफ़ी फेमस होना चाहिए वो व्यक्ति। अगला है कि राज्यपाल की नियुक्ति से पूर्व संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री का परामर्श अवश्य लेना चाहिए। मतलब उसके राज्य से, राज्य के जो चीफ मिनिस्टर है उनसे सलाह लेनी चाहिए, क्या पता उन दोनों की बनती नहीं है, पैसे कोई दुश्मनी हो। ऐसा व्यक्ति किसी दूसरे राज्य का संबंध होना चाहिए, मतलब कि जो व्यक्ति राज्यपाल बनेगा ना उसे राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। और राजनीति विशेषकर उस राज्य की राजनीति से अधिक भाग ना लिया हो, उस राज्य की राजनीति में भाग नहीं लिया हो, उस राज्य की राजनीति के लोगों से ज़्यादा उसका मतलब नहीं रहा हो, ये सब होना चाहिए, इसके बारे में बताया गया है। तो ये सब सरकारिया आयोग ने ये सब चीज़ें बताई थी, ये सब चीज़ें भी आप चाहे तो पॉज करके पढ़ सकते हैं, राइट। इसके बाद राज्यपाल को राष्ट्रपति किस आधार पर हटाएंगे ना, इसके बारे में संविधान बिल्कुल मौन है, कुछ नहीं बोला गया संविधान में, राइट। और अधिक बार राज्यपाल को नियुक्त किए जा सकते हैं, इसके बारे में भी कोई प्रतिबंध नहीं है। मतलब एक ही व्यक्ति कितना हूँ बार राज्यपाल बन सकता है, कितना हूँ बार किस, कितने भी राज्यों का। और इनके शपथ के बारे में तो हमने देख ही लिया था कि C J H chief justice of high court, जिस राज्य में वो जाते हैं उस राज्य के वो दिलाते हैं शपथ, ठीक है। वेतन और भत्ते, वैसे राज्यपाल की सैलरी महीने के तीन लाख पचास हज़ार रुपये इस समय है 2022 की शुरुआत में, अभी तक आगे बढ़ जाए तो कह नहीं सकते, हालांकि घटने या कोई चीज़ें है नहीं। शुरुआत में कुछ ऐसा था नहीं, एक चीज़ ये किया गया कि यदि एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है ना, जिसके बारे में आर्टिकल 158 के थ्री में बताया गया है, थ्री ए में, तो कि कौन सा राज्य कितना पैसा देगा। मान लीजिए कि एक राज्य है, यहाँ पे बिहार है, ठीक है, फिर इधर यूपी है, फिर यहाँ पे वेस्ट बंगाल है, तो तीनों राज्यों का मान लीजिए कि एक ही व्यक्ति राज्यपाल है, ठीक है। जब एक ही व्यक्ति राज्यपाल होगा तो कौन सा राज्य कितना पैसा देगा इसके बारे में राष्ट्रपति ही नियम बनाते हैं, और वही क्या करते हैं कि किसको कितना पैसा देना है, जो अनुपात है, रेशियो किस राज्य का कितना होगा। मान लीजिए कि इनकी सैलरी है तीन लाख रुपये, यूपी बड़ा है, बोले कि भाई तुम दो लाख रुपये दे दो, ठीक है। अगला बोले बिहार को कि भाई तुम पचास हज़ार ही दो, यहाँ पे पैसे की भी बहुत कमी है, ठीक है, बिहार में थोड़ी सी गरीबी ज़्यादा है, राइट। वेस्ट बंगाल को बोलेंगे ठीक है तुम थोड़ा छोटे हो तुम एक लाख दे दो, मिला कितना हो गया, साढ़े तीन लाख रुपया होगा। तो राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है कि किस राज्य को कितना वो करना चाहते हैं, तो इसके हिसाब से वो कर सकते हैं कि साढ़े तीन लाख रुपया किस तरीके से देना है। तो ये सब चीज़ें ये करते हैं। तो राज्यपाल का जो वेतन दिया जाता है ना, उससे राज्य के के निधि से दी जाती है, संचित निधि से। लेकिन जब उनका ये होता है, क्या बोलते हैं, पेंशन होता है रिटायर होने के बाद, वो केंद्र सरकार देती है। हाई कोर्ट के जजों का भी यही होता है कि उनका वेतन जो होता है वो तो संबंधित राज्य देता है, लेकिन जब बात आती है उनके पेंशन की तो केंद्र सरकार देती है हाई कोर्ट के जजों की, राइट। राज्यपाल के बारे में एक चीज़ बहुत और इम्पोर्टेंट है, इसे समझ लीजिए कि आर्टिकल तीन सौ इकसठ के अंतर्गत ना उनको क्या क्या संरक्षण प्राप्त है। देखिए, राज्यपाल के विरुद्ध उनकी पदविधि के दौरान, मतलब पद जब तक वो अपने पद पे हैं, किसी भी न्यायालय में कोई भी दांडविक कार्रवाई नहीं होगी, दांडिक कार्रवाई नहीं हो सकती, पहला नंबर। अगला है, राज्यपाल की पदविधि के दौरान उनकी गिरफ्तारी या कारावास के लिए कोई आदेश नहीं निकाला जाएगा, ये बात भी ध्यान रखना है। अगला है, राज्यपाल के विरुद्ध व्यक्तिगत हैसियत से और कोई सिविल कार्रवाई करनी भी है ना, तो उसके लिए कम से कम दो महीने पहले उनको बताना होगा, और सिर्फ सिविल कार्रवाई यानी कि जिसको बोल सकते हैं कि नॉर्मली, जिसमें कोई भी सिंपल तरीके से है, ठीक है, ये सब चीज़ें हो सकती है, लेकिन कोई दीवानी कार्रवाई नहीं हो सकती इनके ऊपर। राज्यपाल के लिए जो शर्तें हैं आर्टिकल 158 में मिलता है। और इसमें क्या क्या चीज़ें मेन था कि किसी भी सदन का सदस्य नहीं हो, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद का सदस्य नहीं होना चाहिए, लाभ का पद पे ना हो, ये सब चीज़ें ना हो, तो हमने देख ही लिया था, है ना। इनके विवेकाधिकार शक्तियाँ कुछ है जिसके बारे में काफ़ी मिसयूज़ भी हुआ है, ठीक है। जैसे आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर के के बताया गया है, तीन सौ इकहत्तर के ए में राज्यपाल को शक्तियों को लेकर कि नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, इन सब के राज्यपाल को स्पेशल शक्ति प्राप्त है तीन सौ इकहत्तर क के थ्रू। वहाँ पे कुछ आदिवासी इलाके हैं। ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 200 वाला। आर्टिकल 200 में बताया गया है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के लिए विधेयक आरक्षित कर सकता है, जो कि हमने देखा ही था, राइट। और धन विधेयक को तो लौटा नहीं सकता पुनर्विचार के लिए, लेकिन बाकी सबको लौटा सकता है चाहे तो। अगला है, यदि राज्य में शासन संवैधानिक उपबंधों के अनुसार संचालित नहीं है तो राज्यपाल क्या करेंगे? आर्टिकल तीन सौ छप्पन लगाने के लिए राष्ट्रपति से अनुरोध कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ एक शक्तियां हैं जिसमें देखिए कि इनका विवेकाधिकार शक्तियों के बारे में परिस्थिति के हिसाब से करना है, क्या क्या है। बताया गया है कि किसी एक दल के विधानसभा में स्पष्ट बहुमत ना हो, उस समय राष्ट्रपति को आ जाती है कि अपने विवेक का प्रयोग करें। उनको लगता है कि कौन व्यक्ति सरकार बना सकता है, कौन सी पार्टी उसको निमंत्रित करना होता है, इसमें वो किसी को भी कर सकते हैं। इसमें कई बार मिसयूज़ भी हुआ है। अगला है, जिस दल की सरकार है उसके कुछ सदस्य उस दल से निकल कर किसी अन्य दल में मिल जाए, राइट, जिसको दल बदल बोलते हैं। संविधान के भाग दस में, से माफ करना, अनुसूची दस में है, अनुसूची दस में है दल बदल कानून को लेकर। ये बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में किया गया था। तो अगर कुछ ऐसा हो जाए तो सरकार के अस्तित्व में खतरा हो जाता है, फिर उन, उन्हें इस समय क्या करना पड़ता है, ए, उनको बोलता है कि बहुमत साबित करो या फिर कुछ इस तरह से उन्हें करना पड़ता है। मिलीजुली सरकार है और आपसी फूट नहीं है तो उस समय भी उन्हें करना पड़ता है। तो ये सब उनका विवेकाधिकार शक्ति है। राज्य में शांति व्यवस्था को खतरा पैदा हो गया हो तब भी वो ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। अब राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं आर्टिकल एक सौ चौंसठ एक के थ्रू, राइट। और ये हमेशा बहुमत दल के जो नेता होते हैं उन्हीं को करना होता है, लेकिन इसका दुरुपयोग किस तरीके से होता है देखिए। उदाहरण के लिए अपने पास है यहाँ पे कुछ सबूत। उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुआ कि राजस्थान के राज्यपाल थे संपूर्णानंद, और इन्होंने संयुक्त मोर्चा के कांग्रेस के ना, कांग्रेस की सीटें से ज़्यादा सीटें आई थी किसकी, संयुक्त मोर्चा की आई थी। लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने कांग्रेस की सरकार को निमंत्रित किया था कानून मुख्यमंत्री बनाने के लिए, जो कि बिल्कुल गलत था। अगला है, वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में हरियाणा में बहुमत दल की उपेक्षा करते हुए राज्यपाल ने अल्पमत प्राप्त दल के नेता को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दी थी, तो यहाँ पे भी गलत किया गया था बहुमत वाले को छोड़ के। अगला है, बस 2005 में बिहार विधानसभा के चुनाव में, चुनाव के बाद बूटा से सबसे बड़े दल राजग की अपेक्षा कर, राजग जो उस समय बीजेपी के गठबंधन था, राइट, उसको साइड करते हुए राज्य में जनता दल, जनता दल जो है के नेता उस समय हुआ करते थे लालू प्रसाद, उनको मुख्यमंत्री की शपथ दिला दिया, जो कि बाद में अपना बहुमत सिद्ध नहीं कर सके। तो यहाँ पे भी दिखाया गया कि राज्यपाल ने अपने विवेक शक्ति का प्रयोग गलत तरीके से किया है। अब, अब यहाँ पे उन्नीस सौ संतानवे में क्या हुआ कि उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रमेश भंडारी ने बहुमत प्राप्त मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह, उनको हटा दिया और अल्पमत प्राप्त करने वाले थे जगदम्बिका पाल, राइट, जगदम्बिका पाल, इनको मुख्यमंत्री की शपथ दिला दी। तो यहाँ पे भी ये चीज़ें गलत हुई थी। इसी प्रकार गोवा के मुख्यमंत्री थे मनोहर पर्रिकर, जो कि रक्षा मंत्री भी बने थे आगे चल के मोदी सरकार में, और एक काफ़ी ज़्यादा ज़मीन से जुड़े हुए इंसान थे। तो दो फरवरी से पाँच को मुख्यमंत्री के पद से इनको हटा दिया, जो भारतीय का भाजपा के सरकार के थे, और कांग्रेस के प्रताप सिंह राणे को मुख्यमंत्री की शपथ दिला दी। तो ये भी एक तरीके से गलत हुआ था। विश्वास मत के लिए समय देना, यहाँ पे भी राज्यपाल के पद का दुरुपयोग हुआ है। झारखंड के राज्यपाल थे उस समय सैयद बिस्ते रजी, इन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता थे शिबू सोरेन, इनको ना ज़रूरत से ज़्यादा समय दे दिया कि आप ऐसे बहुमत साबित कीजिए, और और उच्चतम न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने इनकी आलोचना भी की थी कि ये काम गलत किया था इन्होंने, ऐसा नहीं करना था इन्हें।
तो ये बात है। अगला है, अनेक बार राज्यपाल ने मुख्यमंत्री को अचानक 24 घंटे के अंदर में बहुमत सिद्ध करने को बोल दिया है, तो ये बात भी ठीक नहीं है, ये भी एक तरीके से दुरुपयोगी है। विधानसभा भंग करने की कुछ शक्तियों के बारे में है, ये आर्टिकल 174 के टू में है कि विधानसभा भंग किस तरीके से करना है, तो इसके बारे में भी चीज़ें बताई गई है कि किस तरीके से करना है, इसका भी दुरुपयोग हुआ है। 1976 में मुख्यमंत्री के परामर्श पर राज्यपाल तमिलनाडु की विधानसभा को भंग कर दिया था तथा कर्नाटक के राज्यपाल वेंकट सुब्बैया ने मुख्यमंत्री बोम्मई की सलाह के बिना ही विधानसभा को भंग कर दिया और राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए इस अधिकार का भी दुरुपयोग किया, तो ये बातें भी यहाँ पे गलत हुई हैं। अब राष्ट्रपति शासन की सिफारिश आर्टिकल तीन सौ छप्पन से होती है और इसके थ्रू भी आपने देखा था भी कि बूटा सिंह ने किस तरह से गलत किया था इसके बारे में। तो मतलब कई बार इसका दुरुपयोग भी होता रहता है, राइट। तो संविधान में राज्यपाल का पद तो सही है कि जो केंद्र सरकार होती है, चाहे किसी की भी सरकार हो केंद्र में, वो कई बार इसका दुरुपयोग करती रहती है। राज्यपाल की कुछ कार्यकारी शक्तियाँ होती हैं कि वो विधायी, विधि, न्याय, ये सब की शक्तियाँ होती हैं। राज्यपाल राष्ट्रपति के समान जो है कूटनीतिक और सैन्य की अप, आ, मतलब कि कूटनीति मतलब होता है किसी और देश से रिश्ता जोड़ना, आपातकाल के दौरान शक्ति का होना, ये सब राज्यपाल नहीं कर सकते। तो ये सब चीज़ें हैं इसके बारे में। राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ हैं कि राज्यपाल का सत्र बुला सत्र बुलाते हैं, राज्य का सत्र को फिर विघटन करते हैं, मुख्यमंत्री के सलाह पे उसे भंग भी कर सकते हैं। जैसे केंद्र सरकार में होती है ना संसद में कि साल में तीन सत्र होते हैं, साल में तीन सत्र होते हैं। पहला बजट सत्र होता है और उसमें राष्ट्रपति को क्या होता है, भाषण देना होता है। इस समय राज्यों में भी पहला सत्र जो होता है बजट सत्र होता है और उसमें भी राज्यपाल का एक भाषण होता है। और दो बैठकों के बीच में छः महीने से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, ये इसमें भी बताया गया है। और दोनों सदनों को भाषण भेजना, अपना संदेश भेजना, ये राज्यपाल के पास ताकत होती है, सब चीज़ें वो कर सकते हैं, राइट। और इसके सिवाय राज्य में अगर विधान परिषद है, विधान परिषद है, विधानसभा तो आपने देखा ही था, विधान परिषद मैंने बताया था कि भारत के छः राज्यों में है, भारत के छः राज्यों में इस तरह से अगर देखें तो यहाँ पे महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, यहाँ पे आंध्र प्रदेश में और तेलंगाना में, साथ ही साथ यूपी में और बिहार में, ये छः जगहों पे है। तो विधान परिषद में जो लोग होते हैं ना, उनमें वन सिक्स लोगों को मनोनीत करने की शक्ति जो है राज्यपाल के पास है। जैसे राज्यसभा, जो राज्यसभा है केंद्र में, यहाँ पे बारह लोगों को राष्ट्रपति क्या करते हैं, मनोनीत करते हैं। इस तरह से यहाँ पे भी वन सिक्स लोगों को मनोनीत करने की शक्ति राज्यपाल के पास होती है।
साथ ही साथ अगर राज्य का कोई सेशन नहीं चल रहा है तो अध्यादेश जारी कर सकते हैं, जो कि छः महीने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लागू रहता है। कोई भी अध्यादेश, कोई भी कानून, और इसको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जाती है। अगर मान लीजिए कि ये अध्यादेश उस समय जारी नहीं है, अध्यादेश जारी करते हैं, दो दिन के बाद मन करे, एक दिन के बाद मन करे या एक हफ्ते बाद मन करे तो उसको वापस ले सकते हैं। लेकिन ये अध्यादेश जारी रहेगा, छः महीना होने वाला है, बैठक तो शुरू हो ही जाएगा, क्योंकि दो बैठकों के बीच में गैप कितना होता है, ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने का होता है। कोई भी सत्र होता है ना, शीतकालीन सत्र, राइट, मानसून सत्र, या फिर आप देख सकते हैं कि पहले तो बजट सत्र आता है, फिर मानसून सत्र आता है, फिर उसके बाद शीतकालीन सत्र आता है। तो बजट सत्र तो कंपलसरी होता ही होता है, और इस, इसको अवॉइड किया जाएगा तो इसको तो फिर करना ही पड़ेगा, फिर इसको कर भी दिया तो इसको अवॉइड करके इसको करना, बजट सत्र तो करना ही पड़ेगा। मतलब दो बैठक के बीच में ना, जो विधानसभा हो, विधान परिषद हो, लोकसभा हो या फिर राज्यसभा हो, दो बैठकों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने का ही गैप होना चाहिए, इससे ज़्यादा का नहीं। तो छः महीने तक तो अध्यादेश जारी रहता ही रहता है, लेकिन जैसे ही शुरू होता है वहाँ पे छः हफ्ते का टाइम मिलता है, सिक्स वीक का। और उस सिक्स वीक के अंदर में अगर वो राज्य की विधानसभा ने पास कर दिया, विधानमंडल ने, तो कानून बन जाता है। अगर पास नहीं किया तो ख़त्म, अपने आप ख़त्म मान लिया जाता है। छः हफ्ते का टाइम मिल जाता है, यानी फोर्टी टू डेज़ का टाइम मिल जाता है, बयालीस दिन का, ठीक है। अगला है कि राज्यपाल, जो राज्य का विधान परिषद है, जो छः राज्यों में अगर वहाँ पे कोई राज्यपाल है तो उसके अगर अध्यक्ष नहीं है तो किसी भी व्यक्ति को बोल दिया कि ठीक है आप जो है इसकी अध्यक्षता के रूप में काम अभी कर दो, अध्यक्ष के रूप में, ये सब उनके पास शक्ति होती है, ठीक है। साथ ही साथ ये सब हमने देख लिया था, इसको हमने पूरा पढ़ लिया है और पूरा देख लिया है, तो आप इसे एक बार अच्छे से देख सकते हैं। एग्जाम के पॉइंट भी उसे यही इंपॉर्टेंट है। ये सारे पॉइंट्स हमने देख लिए और समझ लिए, राइट। तो चलिए मैं वीडियो यहाँ ख़त्म करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चाहें तो इससे क्वेश्चन का टेस्ट दे सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दूंगा, उसे दे दूंगा। तो आप वहां से चाहें तो इसका थ्योरिकल पार्ट जो पूरा पॉलिटी शुरू से हमने किया है उसका, या फिर इस वाले का जो राज्यपाल है इसका टेस्ट अगर लगाना चाहें तो आप टेस्ट वहाँ से लगा सकते हैं। चलिए तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till there bye bye and take care.